Hello students, we are going to start new chapter today, cubes and cube roots. सबसे पहले समझते हैं कि क्यूब क्या होता है। क्यूब से शुरुआत करते हैं। जैसे हमने स्क्वायर पढ़ा, किसी नंबर को दो बार मल्टीप्लाई करना स्क्वायर होता है, तो क्यूब तीन बार मल्टीप्लाई करने को क्यूब बोलते हैं। जैसे कि टू को आपने तीन बार मल्टीप्लाई किया, two multiply two multiply two, आप मल्टीप्लाई करेंगे तो एट आएगा, टू टू ज़ार फोर, फोर टू ज़ार एट। तो इसे मेंशन कैसे करते हैं? टू को तीन बार मल्टीप्लाई करना मतलब two power three, two power three यानी कि टू क्यूब बोलते हैं इसको। और ये हमने एक्सपोनेंट्स में रूल भी पढ़ा है, जैसे यहाँ पर बेस सेम है, प्रोडक्ट कर रहे हैं two power one, two power one, two power one, base same है तो पावर्स क्या हो जाती हैं, ऐड हो जाती हैं, यानी कि one plus one plus one, two power three बनता है तीनों को ऐड करके। तो इसी को ही क्या बोलते हैं, क्यूब बोलते हैं। तो अब हम याद रखेंगे कि क्यूब क्या होता है, तीन बार मल्टीप्लाई करना, और पावर कैसे लिखते हैं, थ्री, एक्सपोनेंट थ्री होता है यहां पर। तो अब देखिए ध्यान से, इसी कंसेप्ट को लेके चलते हैं और कुछ नंबर्स पढ़ने वाले हैं। मान लीजिए हमारे पास नंबर मैं इधर रख रहा हूं और उन नंबर्स के क्यूब पढ़ते हैं पहले। यानी कि नंबर वन की अगर बात करें, वन का क्यूब क्या होगा? देखो मैं पहले तो ये थोड़ा एक बार लिख देता हूं। वन का क्यूब मतलब वन को तीन बार मल्टीप्लाई करना, इसका आंसर क्या आएगा, वन आएगा। और ये है क्या, इसे ऐसे मेंशन करेंगे वन क्यूब, ठीक है। टू हो तो that means two multiply two multiply two which is eight, यानी कि इसे क्या लिखते हैं, टू क्यूब। थ्री अगर हो तो three multiply three multiply three, it is twenty seven, that means three cube. ये टेबल कंप्लीट करते हैं। अब मैं सीधा लिख रहा हूं फोर मतलब फोर का क्यूब, ऊपर क्यूब का कॉलम चल रहा है, फोर क्यूब मतलब सिक्सटी फोर। फाइव नंबर लूं तो five cube, that means one twenty five, क्योंकि फाइव को तीन बार मल्टीप्लाई करते हैं तो। सिक्स हो तो six cube, six cube is two hundred sixteen, क्योंकि सिक्स को तीन बार मल्टीप्लाई करते हैं। Seven, seven cube, seven cube is three forty three. Eight, Eight cube is five hundred twelve, nine, nine cube, nine cube is seven hundred twenty nine, then ten, ten cube is thousand. तो कुछ तो ये टेन तक वैल्यूज वैसे याद ही होनी चाहिए कि क्यूब करने पे क्या आता है। और यहाँ पे हमने जब देखा कि इनके क्यूब्स की ये वैल्यूज आती हैं तो कुछ यहाँ से अब हम नोट करने वाले हैं। जैसे वन का क्यूब करते हैं तो पीछे वन आता है, ये याद रखना है। अब टू का क्यूब करते हैं तो एट आता है, थ्री का क्यूब करते हैं तो यूनिट्स प्लेस पे सेवन आता है, फोर का क्यूब करते हैं तो फोर आता है, फाइव का क्यूब करते हैं तो यूनिट प्लेस पे फाइव आता है। मैं पीछे वाली वैल्यूज नोट कर रहा हूं अभी। सिक्स का करते हैं तो पीछे सिक्स आता है। एक मैं यहाँ पे नाइन नोट करवा रहा हूँ और जीरो। देखो कुछ चीज़ें तो बहुत आसान हो जाएंगी। कैसे? देखो जब फोर आता है ना, फोर का क्यूब जो है फोर पे एंड हो रहा है, हिंट लिख लेते हैं। अगर फाइव वाली वैल्यू का क्यूब होता है ना तो वो फाइव पे ही एंड होता है, यानी कि सेम वैल्यू पे। सिक्स का क्यूब लेते हैं तो वो सिक्स पे ही एंड हो रहा है। नाइन का क्यूब लेते हैं तो वो नाइन पे एंड हो रहा है। और अगर टेन का क्यूब ले रहे हैं तो ऑब्वियसली वो जीरो पे एंड हो रहा है। देखो फाइव वैल्यूज तो हमारी सीधी गई, फोर फाइव सिक्स नाइन और टेन। इन फाइव वैल्यूज के अगर क्यूब्स आते हैं, जरूरी नहीं कि इनके, मैं इनके आगे मान लो फोर्टीन का क्यूब हो तो वो अब फिर फोर से ही एंड होगा। चाहे ट्वेंटी फाइव का क्यूब हो वो फाइव से एंड होगा, फोर्टी सिक्स का क्यूब हो वो सिक्स से एंड होगा, नाइन्टी नाइन का भी क्यूब आ जाए तो वो नाइन से एंड होगा, टू हंड्रेड टेन का क्यूब आ जाए तो वो जीरो से एंड होगा। तो यानी कि हमने ये देख लिया कि जो नंबर्स के क्यूब हम लें वो पीछे अगर फोर हो तो फोर पे एंड होना है, फाइव हो तो फाइव पे, सिक्स हो तो सिक्स पे, नाइन हो तो नाइन पे, जीरो हो तो जीरो पे। तो ये पांच नंबर हमने अब याद रखने हैं। और इसके अलावा ये फर्स्ट वाला रह गया, फर्स्ट वाला देखें वन हो तो वन पे ही एंड होगा, तो ये भी यहीं पे ही मेंशन कर लेते हैं ऊपर कि जी वन का क्यूब हो तो वन पे एंड होना है। अभी कितना कुछ हो गया देखो, एक दो तीन चार पाँच छः, टोटल दस नंबर पड़े, दस में से छः नंबर तो ऐसे हैं जिस पे वो खुद एंड होते हैं, जिनका क्यूब कर रहे हैं उसकी एंडिंग भी उसी से होगी। तो फिर बचा कौन सा? सिर्फ एक, जिसके एंड में टू आएगा वो एट पे एंड होगा, जिसके एंड में थ्री आएगा वो सेवन से एंड होगा, फोर फाइव सिक्स तो हमने पढ़ ही लिया, जो सेवन से क्यूब होगा वो थ्री से एंड हो रहा है, जो एट का क्यूब होगा वो टू से एंड हो रहा है। अब ये भी आपस में इंटरचेंज हो रहे हैं, पता है, ये देखो ये अगर थ्री वाली टर्म का क्यूब है तो वो सेवन से एंड होगा, लेकिन सेवन वाली का है तो वो थ्री से एंड होगा। और ये दोनों आपस में इंटरचेंज हो रहे हैं, अब तो कुछ मुश्किल ही नहीं रहा कि टू अगर क्यूब लेते हैं तो एट से होता है, लेकिन एट वाली टर्म का क्यूब लेते हैं तो वो एंड किससे होता है? टू से एंड होता है। अब हमारा काम देखो कितना आसान हो गया, बहुत आसान हो गया। ये देखिए, मैं अभी एक क्वेश्चन कर रहे हैं जो अक्सर आ जाता है। क्या क्वेश्चन है? ये देखिए, स्टेटमेंट मैं यहीं पे ही लिख रहा हूं, फाइंड the ones digit. क्या निकालो? Find the ones digit of the cube of following numbers. कुछ नंबर दिए होंगे, उनके क्यूब करने पे वंस डिजिट क्या आती है। जो हम कह रहे हैं अभी एंड किससे होता है, तो लास्ट वाला डिजिट वंस डिजिट ही होता है ना। जैसे 234 है तो वन, मैं वैसे बोलूँ तो ये लास्ट डिजिट है, वंस डिजिट भी तो ये फोर ही है ना लास्ट वाला, तो इसका पता लगाना है। तो अब तो हमने मेथड ही पढ़ लिया। जैसे थ्री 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 वन, कहता जी इसका क्यूब करें तो वंस प्लेस पे क्या आएगा। अब हमने ये चार्ट रख लिया अपने पास, दिमाग में रखो, क्योंकि दो तीन सात आठ सिर्फ इन्हीं में ही चेंज है, बाकी तो सेम ही रहता है। ये वन से एंड होता है तो Unit's Place में यहाँ हेडिंग बना देता हूँ, वंस प्लेस भी बोलते हैं, Unit's Place भी बोलते हैं। थ्री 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 वन का क्यूब करेंगे तो Unit's Place पे क्या आएगा? वन, क्योंकि इसके लास्ट में वन आता है। मान लीजिए एट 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 हो, अब इसका क्यूब करेंगे तो Unit's Place पे क्या आएगा? क्यूब करने के बाद ये नजर आ रहा है टू आता है, टू आएगा। वन फोर्टी नाइन, ये रहा जी, नाइन का नाइन ही होता है तो नाइन लिख दीजिए। One double zero five, five के लिए फाइव होता है, right five. Then one zero two four, four के लिए फोर ही होता है जी, सो राइट फोर। सेवेंटी सेवन, अब सेवन पे एंड क्यूब है तो किससे एंड होगा? थ्री से। फाइव जीरो टू टू, हाँ जी, टू वाला क्यूब होता है, एट से एंड होता है तो Unit's Place पे एट आएगा। और इधर फिफ्टी थ्री, थ्री वाली टर्म हो तो उसका क्यूब करने पे एंडिंग किससे होती है? सेवन से। तो इस तरह से आप नंबर देख के जितना मर्जी बड़ा नंबर हो उसका क्यूब करने पर जो आंसर आता है उसकी Unit's Place क्या होगी लिख सकते हैं। Unit's Place मतलब वो नंबर किससे एंड होता है, अभी सीखा हमने, राइट। तो आज हमने ये कंसेप्ट कवर किया, I hope आपको समझ आया होगा। कल हम आगे कंटिन्यू करेंगे। Thank you.